हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग C Language को आगे बढ़ाते हैं। तो अभी तक हम लोगों ने C Language पर आ, मैंने 21 वीडियोस को अपलोड कर दिया है, तो मेक श्योर कि आप वो सारे वीडियोस ज़रूर देखे हों। आज हम पढ़ने हम लोग पढ़ रहे थे डिसीजन कंट्रोल, तो हमने सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ जो भी हैं सब कुछ हमने पढ़ लिया था। आज हम पढ़ने वाले हैं switch के बारे में। ओके, तो सबसे पहले हम लोग switch को क्यों यूज़ करते हैं समझिए। हमने पढ़ा था if else वाला लैडर पढ़ा था, जिसमें हम लोग क्या करते थे, इल्स if लगा लगा करके कई सारी कंडीशन को हम लोग क्या कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, है ना। तो जब हमारे पास मल्टीपल कंडीशन होती हैं तो हम लोग if else ladder का यूज कर सकते हैं, लेकिन if else ladder का यूज़ करना कई सारी कंडीशन के लिए उतना ज़्यादा अप्रोप्रिएट नहीं होता है, है ना। अगर आपके पास लेट से थ्री फोर कंडीशन है, आप if else ladder का यूज़ कर लीजिए। मान लीजिए आपके पास टेन कंडीशन, ट्वेंटी, फिफ्टी कंडीशंस हैं, तब आपको वहाँ पर इल्स if या if else ladder का यूज नहीं करना चाहिए, बल्कि आपको switch का यूज करना चाहिए। तो चलिए मैं आपको switch का सिंटेक्स पहले बताता हूँ। ओके, उससे पहले देखिए हमने क्या किया प्रोग्राम में, हमने सिंपल सा एक वेरिएबल बनाया है और यूजर को मैसेज दिया है कि आप डे का ना डे नंबर इनपुट करो। तो यूजर वन टू सेवन इनपुट करेगा कोई भी वैल्यू, जिसको हम स्कैन ऑफ करके इस डे नंबर में इनपुट कर रहे हैं और चेक कर रहे हैं। अगर डे नंबर की वैल्यू वन है तो संडे प्रिंट करो, अगर डे नंबर की वैल्यू टू है तो मंडे प्रिंट करो, अगर थ्री है तो ट्यूसडे प्रिंट करो, फोर है तो वेडनेसडे, फाइव है तो थर्सडे, सिक्स है तो फ्राइडे एंड सेवन है तो सैटरडे। अदरवाइज इसके अलावा अगर कुछ भी इंटर होता है तो इनवैलिड डे नंबर प्रिंट करो। तो यहाँ पर कई सारी कंडीशन है, तो हम लोग इस तरह से else if else if use नहीं करेंगे, हम लोग यूज करेंगे switch. तो switch का सिंटेक्स क्या होता है, सबसे पहले आपको लिखना है switch कीवर्ड, और जैसे ही हमने switch कीवर्ड लिख करके इंटर कर दिया तो यहाँ पर ये हमें बाय डिफ़ॉल्ट सब कुछ दे दे रहा है। तो फिलहाल तो मुझे ये नहीं चाहिए, मैं लिखूंगा switch, और switch लिखने के बाद आ, इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, एक्सप्रेशन लिखते हैं। जैसे यहाँ पर हम लोग इफ इफ लगाते हैं तो कंडीशन लिखते हैं, है ना। उसी तरह से यहाँ पर क्या होगा, switch में हमेशा एक्सप्रेशन लिखा जाता है। आप ध्यान दे बढ़िए, एक्सपेक्टेड एंड एक्सप्रेशन, और ये एक्सप्रेशन की बात कर रहा है, है ना। अच्छा, मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक इफ लगाता हूँ, ऐसे ही मैं इफ लगा देता हूँ। अभी यहाँ पर आप देखना ये क्या कह रहा है, एक्सपेक्टेड एंड एक्सप्रेशन, मतलब कि हम दोनों ही केस में, चाहे इफ हो या switch हो, दोनों ही केस में हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक्सप्रेशन लिखते हैं। लेकिन इफ़ के केस में या जो भी हम if else use करते हैं उसके केस में जो यहाँ एक्सप्रेशन लिखा जाता है उसका आंसर ट्रू या फॉल्स में आता है, है ना। यही तो होता है कि अगर जो यहाँ कंडीशन हमने लिखी ये ट्रू हो गई तो ये एग्जीक्यूट होगा, फॉल्स हो गई तो ये वाला एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो जो भी एक्सप्रेशन इफ़ या if else में लिखा जाता है वो हमेशा ट्रू या फॉल्स में इवेलुएट होता है, लेकिन switch में ऐसा नहीं होता है। switch में एक्सप्रेशन का जो रिजल्ट होगा वो आएगा, उसको ट्रू या फॉल्स में इवेलुएट नहीं किया जाएगा, है ना। तो यही सेम काम करने के लिए मैं क्या करता हूँ, इस जो ये डे नंबर है इसको मैं क्या करूँगा, अपने इस switch में पास कर दूंगा और इसके अंदर आने के बाद हम लोग केस बनाएंगे, केस वन इस तरह से, case two, case three, case four, case five, case six and case seven. और उसके बाद एक होती है डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट तब चलेगा जब कोई भी केस नंबर मैच नहीं करेगा। डिफ़ॉल्ट तब चलेगा जब कोई भी केस नंबर मैच नहीं करेगा। और ध्यान दें, आपने केस लिखा, केस की वैल्यू लिखी और उसके बाद लगाया सेमी कॉलन और डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट तब चलेगा जब कोई भी केस नहीं एग्जीक्यूट होगा, है ना। ये सेम उसी तरह है जैसे इल्स में होता है। तो डिफ़ॉल्ट में हम लोग क्या लिख देंगे, invalid day number. Okay, simply हम लोग ये लिख देंगे। उसके बाद अगर डे नंबर की वैल्यू वन है, वन है तो मुझे क्या प्रिंट करना है, मुझे संडे प्रिंट करना है। तो मैं यहाँ पर प्रिंटफ लगाऊंगा, लाइन चेंज करके संडे को मैं प्रिंट कर दूंगा। और इसके बाद आपको लगाना है ब्रेक, है ना। तो आपने switch का यहाँ पर सिंटेक्स देखा क्या होता है कि पैरेंथेसिस में आपको एक्सप्रेशन लिखना है और उसके बाद इसी तरह से केस बनाने हैं। केस में जो वैल्यू लिख रहे हैं वन टू थ्री फोर, ये मैं वन टू इंटीजर क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि जो ये हमारा डे नंबर है ये इंटीजर है। सपोज अगर आप यहाँ पर कोई कैरेक्टर टाइप का वेरिएबल लिखते तो जो ये होते केस की वैल्यू होती वो आप कैरेक्टर बनाते। तो जो भी यहाँ पर आएगा एक्सप्रेशन उसका रिजल्ट जिस टाइप का होगा वही आप यहाँ पर बनाओगे, है ना। तो अभी हमारा वो इंटीजर है तो हमने इंटीजर टाइप का बना लिया है। तो अगर डे नंबर की वैल्यू वन है तो वो केस वन से मैच कर जाएगा, और अगर केस वन से मैच होगा तो वो संडे प्रिंट करेगा और ब्रेक चलेगा। ब्रेक चल जाएगा तो ये switch ब्रेक हो जाएगा, है ना। इसी तरह से केस जब टू है तो मुझे क्या प्रिंट करना है, मंडे प्रिंट करना है, है ना। तो मैं केस टू पे आता हूँ, और यहाँ पर मंडे प्रिंट करता हूँ। और उसके बाद ब्रेक ना भूलें। ब्रेक अगर नहीं लगाएं तो क्या होगा, मान लीजिए मैं ये वाला ब्रेक भूल गया और अगर डे नंबर की वैल्यू वन है तो ये संडे प्रिंट करेगा, और क्योंकि मैं ब्रेक भूल गया हूँ तो ये मंडे भी प्रिंट कर देगा, यानी कि संडे प्रिंट करेगा फिर मंडे प्रिंट कर देगा। और अगर हमने यहाँ पर ब्रेक लगाया है तो switch ब्रेक हो जाएगा, अदरवाइज वो जो थर्ड केस में कोडिंग होगी उसको भी एग्जीक्यूट करेगा, है ना। तो इस तरह से संडे हमने कर लिया, मंडे कर लिया। अब आ जाता है नंबर ट्यूसडे का। अगर थ्री है तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, ट्यूसडे प्रिंट करेंगे, उसके बाद हम लोग ब्रेक लगाएंगे, है ना। और ट्यूसडे के बाद क्या आता है, वेडनेसडे आता है, तो हम लोग फोर केस में आ जाएंगे और यहाँ पर वेडनेसडे को प्रिंट करेंगे और ब्रेक लगाएंगे। ब्रेक अगर आप भूल जाएंगे तो उसके नीचे वाला भी प्रिंट जो भी केस है उसमें जो भी आपने कोडिंग की है वो भी इवेलुएट हो जाएगा, इसलिए ब्रेक ना भूलें, है ना। फाइव में हो गया थर्सडे, देन फ्राइडे, इसको कॉपी कर रहा हूँ बेसिकली, इस तरह से ये हो गया। और उसके बाद सैटरडे सेवन नंबर पे, है ना। इस तरह से हमने ये काम कर दिया है। तो अभी मैं इसको हटा दे रहा हूँ, ओके, मुझे ये नहीं चाहिए तो मैं इसको हटा दे रहा हूँ यहाँ से। बाकी ये सारी चीज़ें मुझे चाहिए। तो हमने क्या कर लिया यहाँ पर देखिए, चलिए मैं इस प्रोग्राम को सिंपल रन कर देता हूँ पहले। तो जो भी मैं डे इंटर करूँगा उस डे के करस्पॉन्डिंग जो भी नेम हमने लिखा है वो प्रिंट हो जाएगा। तो अगर मैं वन इंटर करूँ तो संडे प्रिंट होना चाहिए, देखिए संडे प्रिंट हो गया था, है ना। एक बार मैं और इंटर कर देता हूँ, मैं यहाँ पर कुछ लेट से फाइव इंटर कर देता हूँ तो उससे करस्पॉन्डिंग थर्सडे प्रिंट हो गया, है ना। अगर मैं कुछ वैल्यू इंटर करता हूँ जो हमारे केस में नहीं है तो वो इनवैलिड डे नंबर प्रिंट करेगा, यानी कि डिफ़ॉल्ट वाला प्रिंट करेगा। इस डिफ़ॉल्ट को आप कहीं भी लिख सकते हो, ज़रूरी नहीं कि ये डिफ़ॉल्ट लास्ट में ही रहे, आप इस डिफ़ॉल्ट को कट करके पहले भी पेस्ट कर सकते हो, ऐसे कहीं भी लिख दो, है ना, वो भी कंसिडर किया जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर वन टू थ्री इंटर करता हूँ, देखिए इनवैलिड डे नंबर और संडे प्रिंट कर रहा है। संडे क्यों प्रिंट कर रहा है? क्योंकि अगर आप डिफ़ॉल्ट को पहले लिख रहे हो तो फिर यहाँ पर आप ब्रेक लगाना ना भूलो, है ना। तो ब्रेक भी लगा दो आप इस तरह से, तब वो संडे प्रिंट नहीं करेगा, है ना, क्योंकि ब्रेक चल जाएगा, ब्रेक चलेगा तो हमारा जो वो है switch है वो ब्रेक हो जाएगा, है ना। तो इस तरह से हम मल्टीपल कंडीशन चेक कर सकते हैं switch का यूज करके। लेकिन ध्यान ये रखना है कि आपको यहाँ पर जो भी कोडिंग आप कराना चाहते हो, यहाँ पर आप कई सारी लाइन की कोडिंग लिख सकते हो, जितनी भी लाइन की कोडिंग आपको लिखना है इस तरह से, है ना। सिर्फ और सिर्फ एक स्टेटमेंट नहीं, जितना भी कोड चाहो आप यूज कर सकते हो।
switch का यूज हम लोग बहुत ज़्यादा यूज करते हैं डेटा स्ट्रक्चर में जब पढ़ते हैं। तो अगर आपने C Language पढ़ना स्टार्ट कर दिया है तो C Language पढ़ने के बाद आप मेरे चैनल से डेटा स्ट्रक्चर भी पढ़ सकते हो। आप मेरे चैनल पे आ जाओ और ये डेटा स्ट्रक्चर वाली प्लेलिस्ट 2020 को एक्सेस कर लो, इसमें सारे वीडियोस हैं, आप बहुत कुछ सीख जाओगे, है ना। और हम बात कर लेते हैं जो यहाँ पर ये है, ये नंबर हो सकता है, लेकिन यहाँ पर आप 1.5 इस तरह से नहीं कर सकते, है ना, ये लिखना गलत होगा। देखिए यहाँ पर वो सजेस्ट कर रहा है, क्या कह रहा है, expression must be an integer constant expression, कह रहा है इंटीजर होना चाहिए, आप फ्लोट या डबल यहाँ पर नहीं लिख सकते। क्या आप वन प्लस, जैसे यहाँ पर ये टू लिखा है, तो क्या मैं टू को वन प्लस वन इस तरह से लिख सकता हूँ यहाँ पर? हाँ, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ। और अगर मैं टू इंटर करूँगा तो हमें क्या प्रिंट होना चाहिए, तो यहाँ पर ये देखिए हमारा मंडे इस तरह से प्रिंट हो रहा है, यानी कि हम इस तरह से लिख सकते हैं। तो वो एक्सप्रेशन जिसका आंसर एक इंटीजर आने वाला है उसको मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ। क्या मैं 1.6 ऐसे लिख सकता हूँ? नहीं लिख सकता, ये एरर देगा क्योंकि इसका सम होने के बाद क्या आ जाएगा, वो फ्लोट में आ जाएगा। तो आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते हैं, है ना। आप यहाँ पर कैरेक्टर भी लिख सकते हैं, जैसे आप वन को एज अ कैरेक्टर कर दो, लेकिन ध्यान रहे कि अगर आपको वन, आपने वन को एज अ कैरेक्टर दिया है तो अगर जब आप वन इंटर करोगे तो ये मैच नहीं होगा, क्योंकि ये डे नेम में जो वन आएगा वो इंटीजर आएगा, आपने यहाँ पर कैरेक्टर लिख दिया है, है ना। मैं एक काम करता हूँ, इन सबको मैं एज अ कैरेक्टर कर देता हूँ इस तरह से, एज अ कैरेक्टर, है ना। इसको देखिए एज अ कैरेक्टर हमने यूज कर लिया है ना। अगर हम इन नंबर्स को कैरेक्टर यूज करना चाहते हैं उनको हम सिंगल कोट्स में रख सकते हैं, लेकिन फिर जब हमने कैरेक्टर कर दिया तो अब वो मैच नहीं कर पाएगा, क्योंकि जो डे है, डे नंबर है, वो इंटीजर है और उसकी मैचिंग हम कैरेक्टर से कर रहे हैं, तो हमेशा डिफ़ॉल्ट वाला चलेगा। मैं टू करूंगा तो भी वो डिफ़ॉल्ट वाला ही चलेगा, इनवैलिड चॉइस प्रिंट करेगा। तो अगर मैं चाहता हूं तो मैं यहाँ पर एक इंटीजर नहीं बल्कि इसको मैं कैर भी बना सकता हूँ और लिखता हूँ इंटर डे नंबर, और यहाँ पर परसेंट सी नहीं, परसेंट डी नहीं, परसेंट सी यूज करूँगा, है ना। तो अब यहाँ से जो मैं नंबर इंटर करूँगा वो एज अ कैरेक्टर इनपुट होगा और उसकी मैचिंग हो जाएगी। देखिए मंडे प्रिंट हो रहा है टू चॉइस करने पर। तो आप यहाँ पर कैरेक्टर भी लिख सकते हो, ना केवल कैरेक्टर, आप यहाँ पर स्मॉल ए लिख दो ना, आपको small A small B small C लिखना है, आप ऐसे भी लिख सकते हो, सी लिख सकते हो। तो अगर मैं बी इंटर करूंगा, स्मॉल बी, तो मंडे प्रिंट होगा, स्मॉल सी इंटर करूंगा तो ट्यूसडे प्रिंट होना चाहिए। मैं प्रोग्राम को रन कर देता हूं और मैं स्मॉल सी को इंटर करता हूं। मैंने इंटर किया स्मॉल सी, देखिए ट्यूसडे प्रिंट हो रहा है। तो आप यहाँ पर कैरेक्टर भी यूज कर सकते हो, है ना। तो यही है सारा सब चीज़ें, है ना। अच्छा, अगर मान लीजिए आपने सोचा कि हमने यहाँ पर कुछ कोडिंग किया है केस में, हमने केस बनाया है उसमें कोडिंग की है, ब्रेक लगाया है। अगर आप चाहें कि मैं कोडिंग कोई कुछ बाहर कर दूं, लेट से मैं यहाँ पर एक प्रिंटफ लगा दे रहा हूँ, तो क्या ये प्रिंटफ चलेगा? ये प्रिंटफ चलेगा, हम लोग रन करके देख सकते हैं कि वो प्रिंटफ चलेगा कि नहीं चलेगा। वो प्रिंटफ नहीं चलेगा। ओके, वो यहाँ पर देखो वार्निंग भी दे रहा था। अगर आप थ्री चॉइस इंटर करोगे तो इनवैलिड डे नंबर आ रहा है। थ्री में क्या है, थ्री में हमने क्योंकि इसको चेंज कर दिया था तो थ्री कुछ है ही नहीं है, तो मैं इसको फिर से वन टू और थ्री कर देता हूँ। मैं इसको वन टू थ्री कर देता हूँ, आप देखना। तो मैं थ्री इंटर करता हूँ, कुछ भी देखो वार्निंग दे रहा है। मैं थ्री इंटर करता हूँ तो ट्यूसडे आएगा, लेकिन कभी भी ये वाला प्रिंटफ नहीं चलेगा। अगर आप चाहते हो कि जो कोड हमने switch के अंदर लिखा है वो एग्जीक्यूट हो, तो वो डेफिनेटली किसी ना किसी केस के अंदर होना चाहिए या तो डिफ़ॉल्ट वाले के अंदर होना चाहिए। ऐसे आप बाहर लिख दोगे तो ये एरर नहीं देगा, लेकिन वार्निंग हमें मिल रही है, है ना। हम वार्निंग मैसेज को देखें, आप ब्लू कलर से देखना दिखेगा आपको, ये, ये देखिए ब्लू कलर से, है ना। तो वार्निंग मिल रही है लेकिन एरर नहीं आ रही हमारे प्रोग्राम में। तो इस तरह से आप कभी भी यूज मत करें, है ना। तो आई होप कि आपको switch समझ में आया होगा। switch का हम लोग बहुत अच्छा यूज करते हैं डेटा स्ट्रक्चर में। तो आप डेटा स्ट्रक्चर में आओ और डेटा स्ट्रक्चर की हमारी प्लेलिस्ट को आप एक्सेस करो, ये बहुत अच्छा कोर्स है। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं गारंटी देता हूँ, ये इतना अच्छा कोर्स है। हमने कितने अच्छी तरीके से पहले पॉइंटर पढ़ाया है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो समझने में, है ना। बहुत सारी चीज़ें हमने देखी ना। अगर आप कुछ मत देखना तो एक बार आप कोर्स देख लेना, क्या-क्या हमने पढ़ाया है और किस किस ढंग से इम्प्लीमेंट किया, इसको भी आप देखना। आप अपने आप को रोक नहीं पाओगे ये सारे वीडियोस देखने के लिए। ओके, तो आई होप कि आपको ये switch का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। So thank you so much, है ना ये। So thank you so much.